नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Breaking News India में। मौजूदा ipl में मंगलवार को Kings XI Punjab की टीम अपने घर में राजस्थान रॉयल्स का सामना करेगी। ये मुकाबला रात आठ बजे शुरू होगा। आर अश्विन की अगुवाई वाली पंजाब की टीम मुंबई इंडियंस और रॉयल चैलेंजर बेंगलुरु के खिलाफ लगातार हार के बाद पांचवें स्थान पर खिसक गई है। मेजबान टीम ने अब तक आठ मैचों में से चार मैचों में जीत हासिल की है। इस सीजन में दोनों टीमों के बीच ये दूसरा मैच होगा। पहले मैच में पंजाब ने राजस्थान को मात दी थी। उस मैच में आर अश्विन ने राजस्थान के जॉस बटलर को मार्किंग आउट कर दिया था। राजस्थान की टीम के दिमाग में वो हार जरूर रहेगी। ipl बारह में पंजाब का गेंदबाजी आक्रमण लगातार अच्छा प्रदर्शन नहीं कर सका। वह मुंबई इंडियंस के खिलाफ एक सौ सत्तानवे रनों के अपने स्कोर की रक्षा नहीं कर पाए। किरोन पोलार्ड ने इकतीस गेंदों में तिरासी रनों की पारी खेलकर मुंबई इंडियंस की जीत में अहम भूमिका निभाई थी। बेंगलुरु के खिलाफ पिछले मैच में पंजाब की गेंदबाजी फिर विफल रही। प्रतिद्वंदी टीम ने चार गेंद शेष रहते एक सौ तिहत्तर रनों का लक्ष्य हासिल करने में कामयाब रही। Mohammed Shami, Andrew Tye, allrounder Sam Curran ने काफी रन लुटा दिए, जिससे मेजबान टीम को काफी नुकसान हुआ। अब उन्हें अपने कप्तान अश्विन का सहयोग करने के लिए कसी हुई गेंदबाजी करनी होगी, जो अपनी चतुर गेंदबाजी से शीर्ष बल्लेबाजों को परेशान करने की काबिलियत रखते हैं। वहीं राजस्थान रॉयल्स की टीम पिछले मैच में जीत दर्ज करने के बाद यहां आई है। उन्होंने मुंबई इंडियंस को उसके मैदान पर चार विकेट से शिकस्त दी थी और टीम सात मैचों में दो जीत से सातवें स्थान पर है। सलामी बल्लेबाज जॉस बटलर की तिरालीस गेंद में नवासी रन की पारी ने राजस्थान के एक सौ अट्ठासी रनों का लक्ष्य हासिल करने में काफी अहम भूमिका अदा की थी। उन्हें अजिंक्य रहाणे का भी सहयोग मिला था, जिन्होंने सैंतीस रन और संजू सैमसन ने इकतीस रनों का योगदान दिया था। इसके अलावा राजस्थान ने एक अन्य मैच बेंगलुरु के खिलाफ जीता था, जिसमें भी बटलर ने उनसठ रन बनाए थे। अगर बटलर राजस्थान की बल्लेबाजी की मजबूती है तो Kings XI Punjab के पास क्रिस गेल है। गेल ने पिछले मैच में बेंगलुरु के खिलाफ नाबाद निन्यानवे रनों की पारी खेलकर अकेले दम पर पंजाब को एक सौ तिहत्तर रनों तक पहुंचाया था। पंजाब के एक अन्य सलामी बल्लेबाज के एल राहुल भी अच्छे फॉर्म में है, लेकिन उनकी चौसठ गेंदों में नाबाद सौ रनों की पारी मुंबई के खिलाफ मैच में बेकार चली गई थी, जिसने तीन विकेट गंवाकर एक सौ अट्ठानवे रनों का लक्ष्य हासिल कर लिया। खबर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने विचार कमेंट में साझा करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद।